संतों के सबसे बड़े अखाड़े जूना अखाड़ा से निष्कासित किए गए गोल्डन बाबा ने जूना अखाड़े के सचिव प्रेम गिरी पर कई गंभीर आरोप लगाए। अपने नाबालिग शिष्य के साथ मीडिया के सामने आकर उन्होंने जूना अखाड़े के संतों के काले चिट्ठे खोलकर रख दिए। अगर उनके आरोपों को सही माना जाए तो संतों की वर्तमान स्थिति को लेकर चिंता जाहिर करना स्वाभाविक है। दिल्ली में बिट्टू लाइट वाले के नाम से मशहूर जिस गोल्डन बाबा को जूना अखाड़े ने पनाह दी और उसे संतई के चोले में पनाह दी, आज जूना अखाड़े से निष्कासित किए जाने के बाद मीडिया के सामने गोल्डनपुरी महाराज ने बड़ा खुलासा करते हुए जूना अखाड़े के संतों पर कई गंभीर आरोप लगाए। मीडिया के सामने आए गोल्डन बाबा ने जूना अखाड़े के सचिव प्रेमगिरी पर कई गंभीर आरोप लगाए। इतना ही नहीं, उन्होंने कहा कि उनके नाबालिग शिष्य के साथ प्रेमगिरी उल्टी सीधी हरकतें किया करते थे, जबकि ये जानकारी अखाड़े के दूसरे संतों को भी है।
बच्चे को देखते हुए बोले कि बेटा अब तेरे को यहाँ कौन रखेगा, क्या करेगा, तो कैसे रहेगा, तू मेरे साथ चल अखाड़े में और आज से तू मेरा चेला बन गया, मेरा शिष्य है। और इसको चेला बना के अपने साथ रखना चालू हो गए। तो जी एस एस पी हरिद्वार में करी, एस एस पी इलाहाबाद को करी। सर्वप्रथम जो कंप्लेंट थी हमारी, जब इसने बताया तो हमने बोला हम सुबह अध्यक्ष महोदय के पास जाएंगे, उनको बताएंगे, जो हमारे अखाड़े के अध्यक्ष महोदय हैं। हम उनके पास जाते हैं, उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि महाराज हमको पाँच दस मिनट का टाइम चाहिए, जिसकी हमारे पास क्लिप बनी हुई है पूरी। बीस दिन हो गए हैं कंप्लेंट का। उल्टा जो कंप्लेंट दी वही कंप्लेंट की सारी कॉपी उनके पास पहुंच गई है। उनके पास का और तो कुछ रहा नहीं। मेरे को दो तीन फोन आए, दो चार आदमियों की सिफारिश आई और हरिगिरी को सब मालूम है इस बारे में।
वहीं वर्तमान में गोल्डनपुरी महाराज के नाबालिग शिष्य ने अपनी आप बीती सुनाते हुए कहा कि प्रेमगिरी महाराज ने कई बार उसके साथ गलत काम किए।
जो प्रेमगिरी महाराज जी है, जो जूना अखाड़े के सेक्रेटरी है, उन्होंने मेरे को शिष्य बनाया था। जो मैं पहले गोपालगिरी महाराज जी के पास रहता था। उनके गुजरने के बाद उन्होंने भंडारा वंडारा करने के बाद मेरे को कहा था पढ़ाई लिखाई करवाएंगे तुम्हारी, अखाड़े में ले जाते हैं। तो उन्होंने कहा ठीक है। हमने कहा गुरुजी कोई नहीं है, अब हमारा गुरुजी थे वो भी गुजर गए, उन्होंने शिष्य विष्य बनाई, फिर रहने लगा। चार साल पुरानी बात है। तो मैंने उनसे भी कहा मैं बता दूंगा बता दूंगा। उन्होंने मेरे को धमकियाँ दे रखी थी, अगर किसी को बताएगा या कुछ करेगा तो मैं खाना नहीं देंगे, कई दिन तक बंद करके रखेंगे कमरे में, और तुम्हें ज़्यादा करोगे तो तुम्हें गंगा जी में बांध के फिंकवा देंगे। मैं वैसे शिकायत करना नहीं चाह रहा था, किसी से कोई भी बात करना नहीं चाह रहा था मैं, फिर भी मेरे को मजबूरन कहना पड़ा गुरुजी से, क्योंकि शोभा यात्रा में इन्होंने बाबा जी का रथ आगे जा रही थी तो हमारी गाड़ी भी पीछे थी, तो इन्होंने और पीछे करवा दी, पीछे करो पीछे करो। तो मैं गाड़ी में फॉर्चूनर में बैठा हुआ था, तो प्रेमगिरी मेरे से कहते गाड़ी में ऐसे नहीं बैठते, तुम लोग बाबा लोग हो, साधु होते तो वो पैदल चलते हैं, शोभा बढ़ती है। मैंने बोला ठीक है गुरुजी, मैं भूल गया था सारी बात। मैं उतर के चलने लगा, मतलब उल्टे सीधे हरकतें करने लगे, मैं परेशान हो गया। फिर मैं वहाँ से निकल आया। फिर मेरे को कहने लगा तेरे को कहा था मेरे से कमरे में मिलना अकेले, तू आया नहीं मेरे पास, चल। डर के मारे मैं भाग के आ गया गुरुजी के पास मौजपुरी आश्रम में। फिर मैंने उस टाइम सारी बात बताई, जो पहली बात थी मेरी, जो प्रेमगिरी अखाड़े में जो हुई थी वो बात भी बताई, और जो यहाँ पे इलाहाबाद में मेरे साथ जो गलत काम करने की कोशिश कर रहे थे उसकी बात भी बताई। फिर मैं डर के मारे।
इस मामले में गोल्डन बाबा ने हरिद्वार और प्रयागराज के एस पी को लिखित शिकायत भी दी है। गोल्डनपुरी और उसके शिष्य के आरोपों को अगर ठीक माना जाए तो साधु संतों से घृणा होना स्वाभाविक है। ऐसे में बड़ा सवाल ये भी है कि आए दिन संतों को लेकर चौंकाने वाले खुलासे के बाद भी संत कोई सीख लेने को तैयार नहीं है। संवाद तीन सौ पैंसठ के लिए हरिद्वार से नरेश तोमर की रिपोर्ट।